हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं blue india चैनल और मैं आपके साथ Mansi Arora blue India channel में आपका स्वागत करती हूं। आगे आने वाले समय में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए हमारा चैनल blue india सब्सक्राइब करना ना भूलें। पचास साल पहले बारिश ना होती तो शायद वनडे क्रिकेट का नामो निशान ना होता। cricket, ग्लैमर, पैसा, बाजार, इन सब का कॉकटेल कहां से तैयार होता है? यदि इस सवाल की तह तक जाने की कोशिश की जाए तो आज से ठीक पचास बरस पहले यानी कि पाँच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर की तारीख को याद करना तो बनता है। आखिर इस दिन क्या हुआ था जिसने भद्रजनों का खेल कहे जाने वाले cricket को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। टेस्ट के बीच वनडे कैसे शुरू हुआ? यह उन्नीस सौ सत्तर का साल और नवंबर का महीना था जब एशेज सीरीज के लिए इंग्लैंड की cricket टीम ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर गई थी। उन दिनों एक एशेज सीरीज में छह test match खेले जाते थे। पहला टेस्ट ब्रिस्बेन में खेला गया जो ड्रॉ पर खत्म हुआ। दूसरा test match पर्थ में खेला गया, यह भी ड्रॉ पर खत्म हुआ। अब बारी थी मेलबर्न में खेले जाने वाले तीसरे test match की। उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्तर को यह test match खेलना शुरू होना था, लेकिन भारी बारिश के कारण पहले तीन दिनों का खेल धुल गया। इसके बाद एम्पायर और cricket ऑस्ट्रेलिया के अधिकारियों ने इस टेस्ट को रद्द करने का फैसला किया, लेकिन उन दिनों cricket match का इंश्योरेंस कराने का चलन नहीं था। इस test match के धुलने से आयोजकों को लगभग अस्सी हजार पाउंड का घाटा उठाना पड़ रहा था। मेलबर्न टेस्ट के लिए दर्शकों को जो टिकट बेचे गए थे उन्हें वापस करना पड़ा। लिहाजा दोनों देशों के cricket बोर्ड ने मिलकर फैसला किया कि सीरीज के अंत में एक सातवां test match भी कराया जाएगा, लेकिन इंग्लिश खिलाड़ी इस अतिरिक्त test match के लिए अतिरिक्त पैसे की मांग पर उतर आए। दरअसल वो जमाना प्रायोजक, कॉन्टैक्ट और cricket में पैसों की बरसात का नहीं था। उन दिनों क्रिकेटर को match के दिन के हिसाब से दिहाड़ी मिला करती थी। इसके बाद दोनों देशों के अधिकारियों ने तय किया कि मेलबर्न के स्थानीय लोगों के मनोरंजन और दोनों टीमों के खिलाड़ियों के आर्थिक मुनाफे को ध्यान में रखकर दोनों टीमों के बीच चालीस चालीस ओवर्स, आठ गेंदों का एक ओवर का एक वनडे match आयोजित किया जाए। लेकिन इस match के लिए स्पॉन्सर्स यानी कि प्रायोजक ढूंढना भी बहुत ही मुश्किल काम था। बड़ी मुश्किल से तंबाकू उत्पादन बनाने वाली रॉथमैन्स कंपनी इस match को स्पॉन्सर करने को तैयार हुई, वह भी महज पांच हजार पाउंड में, जिसमें नब्बे pound man of the match का पुरस्कार जीतने वाले के लिए रखे गए थे। कंपनी ने इस match के लिए बीस हजार टिकट बेचने का लक्ष्य रखा ताकि पैसे निकल सकें।
match में क्या हुआ? पाँच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को यह match मेलबर्न cricket स्टेडियम में खेला गया। इंग्लैंड ग्यारह और ऑस्ट्रेलिया ग्यारह के नाम से दो टीमें मैदान में उतरी। match से पहले सर डॉन ब्रैडमैन दोनों टीमों के खिलाड़ियों से मिले और उनका उत्साहवर्धन किया। ऑस्ट्रेलिया ग्यारह के कप्तान बिल लॉरी ने टॉस जीता। इंग्लिश ग्यारह के कप्तान रे इंगलवर्थ को पहले बैटिंग करने का आमंत्रण दिया। इंग्लिश ग्यारह की पूरी टीम उनतालीस पॉइंट चार ओवर में एक सौ नब्बे रन बनाकर ऑल आउट हो गई। मिडिल ऑर्डर के बैटमैन जॉन एंड्रिच ने सबसे ज्यादा बयासी रन बनाए। अब ऑस्ट्रेलिया ग्यारह के सामने match जीतने के लिए चालीस ओवर यानी तीन सौ बीस गेंदों में एक सौ इक्यानवे रन बनाने का लक्ष्य था। इसे उसने इयान चैपल के साठ रनों की मदद से पांच विकेट खोकर आसानी से हासिल कर लिया। इंग्लिश ग्यारह के जॉन एंड्रिच को मैन ऑफ the match चुना गया और वे नब्बे पाउंड की राशि के साथ वनडे क्रिकेट में मैन ऑफ the match बनने वाले पहले क्रिकेटर बने। match के बाद सर डॉन ब्रैडमैन ने मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद दर्शकों को संबोधित किया और कहा, आज आपने इतिहास को बनते देखा है। और वनडे क्रिकेट वाकई इतिहास पर अपनी अमिट छाप छोड़ गया। पहले ही match में पैसों की बरसात हो गई। स्पॉन्सर कंपनी रॉथमैन्स ने जहां बीस हजार दर्शकों के आने की उम्मीद लगाई थी, वहीं छियालीस हजार से ज्यादा लोग इस match को देखने आ गए। इससे कंपनी की ना सिर्फ पाई पाई वसूल हो गई बल्कि भारी मुनाफा भी हुआ। इस match की सफलता को देखते हुए आई सी सी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इसे अंतर्राष्ट्रीय match की मान्यता प्रदान कर दी। यहीं से औपचारिक रूप से एक दिवसीय cricket यानी वनडे क्रिकेट match की शुरुआत हो गई। इसके बाद से लेकर आज तक यानी पिछले चालीस सालों के वनडे क्रिकेट के सफर पर यदि नजर डाली जाए तो ये साफ हो जाता है कि वनडे क्रिकेट ने cricket के स्वरूप को ही सिरे से बदल कर रख दिया। cricket को परंपरावादियों का खेल माना जाता था। ऐसे में cricket के पारंपरिक स्वरूप यानी कि टेस्ट क्रिकेट को उस वक्त जेंटलमैन गेम कहा जाता था, लेकिन फास्ट क्रिकेट यानी वनडे को इंग्लैंड के भद्रजन तिरस्कार की दृष्टि से देखते थे और पजामा क्रिकेट कहते थे। लेकिन धीरे धीरे वनडे क्रिकेट का रसूख ऐसा बन गया कि इसी के कारण cricket में कई बड़े बदलाव देखने को मिले। रंगीन dress, day night cricket, fielding restrictions, सफेद और pink ball, wicket keeper, batsman का चलन, ये सब सिर्फ वनडे क्रिकेट की बदौलत ही आया। इसके अलावा बाजार का दबाव, भारतीय उपमहाद्वीप में मुक्त बाजार की अर्थव्यवस्था की शुरुआत, मल्टीनेशनल ब्रांड्स के लिए विश्वसनीय ब्रांड एम्बेसडर की जरूरत, इन सब से cricket के स्वरूप को इस कदर बदल दिया कि एक जमाने में पैसों के लिए तरसने वाले cricket खिलाड़ियों के लिए पैसा आज कोई मुद्दा ही नहीं है।
पुराने दौर के क्रिकेटरों की आर्थिक हैसियत का अंदाजा सिर्फ इसी से लगाया जा सकता है कि कभी सिक्सर किंग कहे जाने वाले सलीम दुरानी को रिटायरमेंट के बाद पच्चीस रुपए वाले होटल में रुकने की नौबत आ गई थी। वहीं आज एक ऐसा दौर है जहां वर्ल्ड कप खेलने पर तत्कालीन रेल मंत्री ममता बनर्जी द्वारा टीम के खिलाड़ियों को दिए गए फर्स्ट ए सी के आजीवन रेलवे पास का शायद ही किसी क्रिकेटर ने अभी तक उपयोग किया हो। ऐसे ही इंफॉर्मेशन को जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल blue india और लाइक का बटन प्रेस करना ना।